नमस्कार आपका बहुत-बहुत स्वागत है NBC Hindi News में और मैं मानश रंजन्दास पांच राज्यों के बिधानसवा चुनाव के प्रचार अवियान 9 नवंबर से अपना रफ्तार पकड़ लिया है कल 36 गड़ के सियासी आकड़े में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी खुद उतरे थे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जहां 36 गड़ में PGP के लिए प्रचार अवियान कर रहे थे वहीं कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी कंकार में जनसवा को संबोधित कर रहे थे यहां की खास बात यह है कि इस चुनावी सीजन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी और राहुल गांधी एक तरह से पहली बार आमने सामने के इन दोनों की टक्कर होगी राहुल गांधी ने राफेल डील से लेकर नोट बंदी तक के मुद्दे पर प्रधानमंत्री और बीजेपी को घेरा राहुल गांधी ने कहा कि मैंने पहली बार ऐसे प्रधानमंत्री को देखा है जो चुनाव से पहले बोलते हैं 15 लाग देंगे और 2 करोड नौकरिया देंगे और चुनाव खत्म होते ही बोलते हैं जाड़ू उठाओ और सफाई में लग जाओ राहुल गांधी ने कहा कि पीए मोधी अब नोट बंदी पर नहीं कहते उन्होंने फिर कहा कि अगर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी नोट बंदी के बारे में बोलेंगे तो लोग उन्हें मन्च से भगा देंगे करी दोस्ता पूरे हुए राहुल ने यहां रैली पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी पर जम कर हमला बोला उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोधी ने उनके कुछ बिजनेसमेन मित्रों के 3 लाग करोड से ज्यादा कर्च को माफ कर दिया मगर किसानों का नहीं किया उन्होंने कहा कि नीरव मोधी, विजय मालिया, मेहुल चौकसी देश का पैसे लेकर भाग गये देश छोड़ने से पहले विजय मालिया, वित्त मंत्री अरुन जेटली से मिल कर गया था 36 गड़ में अपनी पहली चुनावी रैली में प्रधान मंत्री ने कहा शहरी मावबादी बातानों को लिक माहोल में रहते हैं बड़ी गाडियों में चलते हैं और उनके बच्चे विदेशों में पढ़ते हैं लेकिन वे हमारे गरीव आदिवासी नोजवानों का जीवन बरवात कर देते हैं शहरी मावबाधी रिमोट कंट्रोल से संचालित होते हैं पी-यम ने लोगों से शहरी मावबादियों का समर्थन ना करने की अपील की जौर्बन माववादी है, वो शहरों में एर कंडिशन घरों में रहते हैं, साथ सुथरे दिखते हैं, अच्छे खासे लोगों में बैटने उठने क्या अपना एक रुत्बा बढाते हैं, उनके बच्चे विदेशों में पढ़ते हैं, अच्छी अच्छी गाड़ियों में घुमते हैं, लेकिन वहाँ बैटे बैटे रिमोट सिस्टिम से हमारे नादिवासी बच्चों की जिन्दी की सबाह करने का ये काम करते हैं। पी-एम मोदी ने कहा कि मैं बस्तर की लोगों को अपील करता हूँ कि वो इस बार कॉंग्रेस को करारा जवाब दे। उन्होंने ये कहा कि कॉंग्रेस पहली बार तो शहरी माववादियों का बचाव करते हैं और दूसरी और कहते हैं कि 36 गोड़ को माववादियों से वुक कॉंग्रेस पर निशाना साथते हुए नरेंद्र मोदी ने कहा कॉंग्रेस 10 वर्षों तक केंद्र में सरकार में रही मगर 36 गड़ के जरूरतों के बारे में नहीं सोचा और उनके विकासों के बारे में भी नहीं सोचा अब देखने वाली बात ये रह गई है कि राहूल गा खुदी फिर से यहाँ पर जंडा गारते हैं। बड़े खवरों के लिए बने रही है NBC हिंदी के साथ।